नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। Bihar के पर्यटन स्थलों में आज हम बात करेंगे Bhagalpur की। Bihar के पर्यटन स्थलों को बताने के क्रम में आज हम आपको Bihar की रेशम नगरी कहे जाने वाले Bhagalpur जिले की सैर कराएंगे। यहाँ रेशम के कीड़े द्वारा प्रसिद्ध तसर रेशम का उत्पादन होता है। तसर रेशम से बनी साड़ी और Bhagalpurisaree विश्व भर में प्रसिद्ध है। Bhagalpur को silk of city भी कहा जाता है। पौराणिक नाम Bhagadatapuram के नाम से जाने जाने वाला यह शहर मौजूदा वक्त की बात करें तो Bihar में राजधानी Patna के बाद यही शहर दूसरा विकसित जिले के तौर पर जाना जाता है। आसपास के जिलों के लिए यह एक केंद्र के रूप में है। वर्तमान में Bihar के Smart City के रूप में परिचित Bhagalpur एक समय भारत के दस महत्वपूर्ण शहरों में शुमार रह चुका है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ की प्राकृतिक सौंदर्यता और परफेक्ट लोकेशन के कारण Gangajal, raincoat, gangs of Wasseypur दो जैसी फिल्में यहीं पर शूट की गई है। कई क्षेत्रों के कट कर अलग हो जाने के बाद भी यहाँ पर्यटन समृद्धि के तौर पर कई स्थल है जो दर्शनीय है। तो आइए जानते हैं उन स्थानों के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे विक्रमशिला की। विक्रमशिला की स्थापना पाल वंश के राजा धर्मपाल ने आठवीं नौवीं शताब्दी में कराई थी। स्थापना होते ही यह विश्वविद्यालय विश्व स्तर पर विख्यात हो गया। अपने समय में इसने काफी प्रसिद्धि अर्जित की, लेकिन बख्तियार खिलजी ने इसे बारह सौ तीन में नष्ट कर दिया। Bhagalpur से अड़तीस किलोमीटर दूर स्थित इसके अवशेष आज भी देखे जा सकते हैं। कोलगांव से तीन मील दूर गंगा नदी के तट पर वटेश्वर नाथ का टिला एक स्थान है जहां पर अनेक प्राचीन खंडर है। यहां प्रत्येक वर्ष February महीने में विक्रमशिला महोत्सव होती है, जिसमें गंगा नदी में नावें तैरती हुई दिखती है, जो अद्भुत नजारा व्यक्त करती है। कोलगंज रॉक कट मंदिर का निर्माण चट्टान को काटकर बनाया गया था। इसका निर्माण पांचवी और छठी शताब्दी के गुप्त राजवंश के शासनकाल में हुआ। रॉक कट वास्तुकला एक कला है जिसका Bihar के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान है और यह मूर्ति कला के समान ही है। पत्थर की नक्काशी का अध्ययन करने के लिए विदेशी आर्कियोलॉजिकल एक्सपर्ट काफी आकर्षित होते हैं। यहाँ हिंदू, जैन और बौद्ध धर्म के देवी देवताओं का मूर्ति संग्रह है। सुल्तानगंज से लगभग आठ किलोमीटर इसकी दूरी है। सुल्तानगंज Bhagalpur से पश्चिम में अट्ठाईस किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ गंगा नदी बहती है। यहाँ से देवघर की दूरी अस्सी किलोमीटर है। यहाँ पर बाबा अजगबीनाथ का विश्व प्रसिद्ध प्राचीन मंदिर है। देश के विभिन्न स्थानों से कंवरिया यहीं से गंगा जल लेते हैं, जिसे देवघर में बाबा वैद्यनाथ को चढ़ाते हैं। यहाँ की गंगा नदी उत्तर वाहिनी है। सुल्तानगंज तीर्थ स्थल के अलावा पुरावशेष के लिए भी जाना जाता है। आपको मालूम हो कि अठारह सौ तिरपन में स्टेशन से तीन वजन का ताम्र बुद्ध की प्रतिमा पाई गई थी, जो इंग्लैंड के बर्मिंघम म्यूजियम में रखा गया है। अब आगे हम बात करेंगे कुप्पा घाट की। कुप्पा घाट नदी के तट पर बसा हुआ एक गुफा है, जहां महर्षि मेही ने कुछ महीने तक योग ऑफ इनर साउंड का अभ्यास किया था। इससे कई गुप्त मार्ग भी निकलता है। आज के दौर में यह एक आश्रम के रूप में परिणित है, जहां मूर्तियां और पौराणिक महत्वपूर्ण वस्तुएं रखी गई हैं। गुरु पूर्णिमा को काफी भीड़ होती है। कुप्पा घाट के बगीचे इतने सुंदर है कि आप अपनी नजर हटा नहीं पाएंगे। अब आगे हम बात करेंगे खनकाह ए शाहिबजिया के बारे में। खनकाह शाहिबजिया अल्लाह सूफी शाहबाज रहमतुल्लाह का पवित्र स्थान है, जो अल्लाह के चालीस सूफियों में से एक है। यहाँ एक तालाब है जो औषधीय गुणों से समृद्ध माना जाता है। यह सांप के जहर को भी उतार सकता है। इस जगह की बेसमेंट से भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की सदियों पुरानी पांडुलिपियां मिली थी। इस मजार पर भारत सहित बांग्लादेश के लोग भी मन्नत मांगने आते हैं। गुरुवार को यहाँ काफी भीड़ लगती है। भागलपुर के प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में चंपानगर जैन मंदिर भी प्रमुख है। यह संपूर्ण विश्व के धर्मावलंबियों के लिए एकमात्र पंच कल्याण क्षेत्र है, अर्थात बारहवें तीर्थकार भगवान वासुपूज्य के गर्भधारण, जन्म, तप, ज्ञान प्राप्ति, मोक्ष से संबंधित है। इसलिए यहाँ विश्व भर से श्रद्धालु आते हैं। भागलपुर का जायका का जलवा भी गजब का होता है। यहाँ का कतरनी चूड़ा काफी प्रसिद्ध है। इस चूड़े की खुशबू से आप खुद को ज्यादा देर नहीं रोक सकते हैं। आम के मौसम में जर्दालू आम यहाँ की शान है। एक बार चख लिया तो फिर इसके स्वाद को भुला नहीं पाओगे। मुरही मसाला का जायका की तो बात मत कीजिए, इसका स्वाद तो भागलपुर की इन्हीं गलियों में मिलेगा। शहर का गली और दुकान अपने खास पकवान और प्रसिद्ध स्वाद के लिए मशहूर हो जाता है, जिसे आप वहीं की सड़कों पर ढूंढ सकते हैं। नाथनगर की बालूशाही, कजरैली का छेना, गुरुद्वारा रोड पर चाट पकौड़े का क्या कहना। बिहुला पूर्वी बिहार का प्रमुख त्योहार है। यह बिहार के भागलपुर जिले का बड़ा ही प्रसिद्ध त्योहार है। इस उत्सव में लोग अपने परिवार के कल्याण के लिए देवी मनसा से प्रार्थना करते हैं। यहाँ के लोक पर्व में विषहरी पूजा और विश्वा भी प्रसिद्ध है। भागलपुर के निवासियों की इस पर्व में विशेष माता की मूर्ति बैठती है और रात्रि भर पूजा कार्यक्रम चलता है। विश्वा में पितरों की पूजा होती है। वहीं भागलपुर में कई ऐसे शख्स भी हुए जिन्होंने काफी प्रसिद्धि पाई है। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में दादा मुनि के नाम से मशहूर अशोक कुमार का जन्म तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ ग्यारह को भागलपुर में हुआ था। पहली बार उन्नीस सौ बासठ में राखी और दूसरी बार उन्नीस सौ अड़सठ में फिल्म आशीर्वाद के लिए उन्हें दो बार सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के फिल्म फेयर पुरस्कार से नवाजा गया। उन्नीस सौ छियासठ में प्रदर्शित फिल्म अफसाना के लिए सहायक अभिनेता के फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला। उन्नीस सौ अट्ठासी में हिंदी सिनेमा के सर्वोच्च सम्मान दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से उन्हें सम्मानित किया गया। प्रसिद्ध गायक किशोर कुमार भी उनके सगे भाई थे। अशोक कुमार का फिल्मी करियर जीवन नैया फिल्म से शुरू हुआ। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार और उन्नीस सौ बहत्तर में पद्म भूषण से सम्मानित बी एन सरकार एवं वर्तमान में हिंदी फिल्मों की अभिनेत्री नेहा शर्मा का भी नाता भागलपुर से है। तो दोस्तों, आज हमने आपको Bihar के पर्यटन स्थलों को बताने के क्रम में Bhagalpur जिले की सैर कराई। हमें आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अब अगले वीडियो में हम आपको Bihar के दूसरे जिलों के पर्यटन स्थल के बारे में बताएंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए एवं वीडियो को लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल Bihari news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारा कोई भी अपडेट आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। धन्यवाद।